जय हिंद कैडेट्स। आरडीसी यानी रिपब्लिक डे कैंप एनसीसी का सबसे इम्पॉर्टेंट कैंप होता है, सबसे ज़्यादा पॉपुलर कैंप होता है और सबसे ज़्यादा प्रेस्टीजियस कैंप होता है। और हर कैडेट की ये तमन्ना होती है कि वो आरडीसी करे। पर कुछ चुनिंदा लोगों को ही ये मौका मिलता है, क्योंकि आरडीसी करने वाले जो कैडेट्स होते हैं वो करीबन 2000 होते हैं पूरे कंट्री में से। पर एनसीसी कैडेट्स की संख्या पूरी कंट्री में लगभग 13 लाख है। तो 13 लाख में से कुछ 2000 कैडेट्स को ही मौका मिलता है रिपब्लिक डे कैंप करने का। रिपब्लिक डे कैंप जनवरी के महीने में होता है, तो ये 2022 चल रहा है, तो नेक्स्ट ईयर 2023 में जनवरी के महीने में रिपब्लिक डे कैंप होगा। लेकिन इसकी सिलेक्शन अभी से स्टार्ट हो गई है। ये सितंबर का महीना आज स्टार्ट हो चुका है, एक सितंबर है, तो तमाम स्टेट्स में एनसीसी की सिलेक्शन स्टार्ट हो गई है यूनिट लेवल पर। यदि आप आरडीसी कैंप करने के इच्छुक हैं तो आपको अपने यूनिट के संपर्क में रहना चाहिए और वहाँ पर जो एनसीसी की सिलेक्शन हो रही है वहाँ शामिल होना चाहिए। आज की वीडियो में मैं आपको मोटा-मोटा बताऊंगी कि आरडीसी जाने के लिए किस बेसिस पर सिलेक्शन होती है। नंबर वन, Drill. यदि आप ड्रिल में अच्छे हैं तो राजपथ या फिर गार्ड ऑफ ऑनर के लिए आप सिलेक्शन में आ सकते हैं। यदि आप Cultural प्रोग्राम में अच्छे हैं, गाना गा सकते हैं, डांस अच्छा कर सकते हैं या कोई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं जैसे हारमोनियम, तबला, कीबोर्ड या ड्रम या फिर गिटार, तो उसके लिए आप Cultural basis पर भी एनसीसी में आरडीसी का कैंप कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त Best Cadet कंपटीशन भी होता है। आप अगर Best Cadet कंपटीशन में जाते हैं तो उसके लिए भी आप ट्रायल दे सकते हैं। ऑलरेडी सिलेक्शन की प्रोसीजर स्टार्ट हो चुकी है यूनिट लेवल पर और बहुत जल्द ही ग्रुप लेवल पर कैंप होंगे। उस कैंप में तमाम यूनिट्स जो ग्रुप के अंदर आती हैं वहाँ के कैडेट्स आएंगे और उनके बीच कंपटीशन होगा और स्क्रीनिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो सितंबर के महीने में दो या तीन कैंप लग सकते हैं जिसमें RDC के लिए सिलेक्शन होगी ग्रुप लेवल पर। जो कैडेट सेलेक्ट होंगे वो फिर डायरेक्टरेट में जाकर इंटर ग्रुप कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेंगे। मतलब डायरेक्टरेट के अंदर जो तमाम ग्रुप हैं एनसीसी के, उनके बीच कंपटीशन होगा आरडीसी के लिए। और यदि वहाँ आप चयनित होते हैं तो उसके बाद आप डायरेक्टरेट लेवल के कैंप करेंगे। ये कैंप आमतौर पर नवंबर के एंड या फिर दिसंबर के महीने में होते हैं और वहाँ पर फिर छटनी होती है। और यदि आप सिलेक्शन में आते हैं तो आप उन लकी कैडेट्स में से होंगे जो दिल्ली में जाकर आरडीसी का कैंप करेंगे। तो ये थी बेसिक जानकारी इस बारे में कि आरडीसी की सिलेक्शन कब स्टार्ट होगी और किस आधार पे होगी।
आने वाले वीडियोस में मैं इसमें एक एक टॉपिक को लेकर अलग अलग से वीडियो बनाऊंगी, जैसे गार्ड ऑफ ऑनर और Drill में क्या चाहिए, Best Cadet के लिए क्या चाहिए, Cultural Program के लिए क्या चाहिए। तो आपको इसके बारे में जानकारी मिलती रहेगी। आप मेरे चैनल के वीडियोस देखते रहिए। जय हिंद।